Hello Friends, नमस्कार। जैसा कि आपके जानकारी में है कि बजट 2021 में वित्त मंत्री की ओर से यह घोषणा हुई कि एम्प्लॉय वर्क जो अपने प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूशन करते हैं, अगर उनका प्रोविडेंट फंड का कंट्रीब्यूशन 2.5 लाख रुपीस से ज़्यादा है एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन, तो उस 2.5 लाख रुपीस से ऊपर के कंट्रीब्यूशन का ब्याज with effect from first of April 2021 taxable होगा। अब रिसेंटली मार्केट में एक बात आई कि वित्त मंत्री महोदया ने एक बजट घोषणा ये करी कि नहीं साहब, ये प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन की लिमिट बढ़ा करके हम 5 लाख कर रहे हैं। तो ये 5 लाख की लिमिट का क्या पॉइंट है, इसी विषय पर आज की ये वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत है। प्रपोज्ड प्रोविजन, प्रपोज प्रोविजन क्या है, दो पॉइंट आपके सामने रखना, रखना चाहूंगा। In response to a debate, in response to a debate on the finance bill 2021 in the Lok Sabha, the finance minister recently said the tax-free limit for the PF contribution by employee is now being amended to a maximum of rupees 5 lakh per year. तो ये खबर बहुत खुशखबर लगती है कि साहब 2.5 लाख की लिमिट इसका मतलब बढ़ा करके 5 लाख कर दी गई। लेकिन एक राइडर आया, क्या वित्त मंत्री महोदया ने फर्दर ये भी कहा, sir I intend to raise this limit to rupees 5 lakh only in those cases where there is no contribution by the employer in that fund. ये सबसे बड़ा पॉइंट है और कैच है। तो मैं ये कह सकता हूं कि कोई सब्सटेंशियल अमेंडमेंट नहीं आया। ये घोषणा केवल उन एम्प्लॉइज के लिए फायदेमंद होगी दोस्तों जहां पर एम्प्लॉय के पीएफ में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट ही नहीं करता, केवल एम्प्लॉय स्वयं कंट्रीब्यूट करता है। इट मींस अगर आप एक ऐसे प्रोविडेंट फंड का हिस्सा हैं जिसमें एम्प्लॉयर एम्प्लॉय दोनों का कंट्रीब्यूशन है, तो आपकी टैक्स फ्री लिमिट 2.5 लाख की है। टैक्स फ्री लिमिट का मतलब क्या है, मैं और क्लियर कर देता हूं कि जैसा बजट 2021 में बात आई कि 2.5 लाख रुपए से ऊपर का पीएफ कंट्रीब्यूशन पर जो ब्याज आएगा वो अब से 1/4/21 से टैक्सेबल होगा। अब 2-3 दिन पहले वित्त मंत्री महोदय ने बोला कि नहीं सर, हम इस लिमिट को 5 लाख बढ़ाने वाले हैं, लेकिन 5 लाख नहीं है, लिमिट 2.5 लाख ही है। 2.5 लाख है मतलब अगर एम्प्लॉयर भी आपके पीएफ में कंट्रीब्यूट कर रहा है, और मे-, मेरा मानना है कि ज्यादातर केसेस में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के साथ कंट्रीब्यूट करता है, तो जहां एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के साथ कंट्रीब्यूट कर रहा है वहां तो लिमिट 2.5 लाख चलेगी, और जहां पर एम्प्लॉय अकेला पीएफ फंड में कंट्रीब्यूट करता है, अब आप बोलेंगे सर ऐसे कौन से एम्प्लॉयर हैं, से फॉर एग्जाम्पल मेरे ही एक मित्र से मुझे ये जानने को मिला कि sir for an example Reserve Bank of India, for an example Indian Administrative Services, इस तरीके की कुछ सेवाएं हैं सर जहां पर एम्प्लॉयर पीएफ कंट्रीब्यूशन करता नहीं, एम्प्लॉय पीएफ कंट्रीब्यूशन कर रहा है। तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों एम्प्लॉय अगर खुद अपने पीएफ में कंट्रीब्यूट कर रहा है और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट ही नहीं कर रहा, तो 5 लाख रुपए तक के कंट्रीब्यूशन पर भी जो ब्याज आएगा वो भी एग्जाम्प्ट रहेगा। यानी उन एम्प्लॉयज के लिए लिमिट 2.5 लाख की जगह बढ़ा करके 5 लाख की गई है।
अब यहाँ दोस्तों मैं अपनी बात को एक एग्जाम्पल के थ्रू आपके सामने रखता हूँ। बहुत सरल रूप में मैंने इसे रखने की कोशिश करी है कि मान लीजिए दो एम्प्लॉय हैं ए और बी, दोनों अलग अलग एम्प्लॉयर के पास काम कर रहे हैं। एक की सैलरी 20 लाख है, दूसरे की भी 20 लाख है। पीएफ कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय ए के केस में एम्प्लॉयर का 2 लाख है और वो स्वयं अपने पीएफ में 4 लाख का कंट्रीब्यूशन करते हैं। तो सर एक्सेस कंट्रीब्यूशन जो उनके केस में जिसका इंटरेस्ट टैक्सेबल होगा वो कितना है, 1.5 लाख रुपीस। अब आइए दूसरे एम्प्लॉय एम्प्लॉय बी पर जिनका 20 लाख का पैकेज है, उनके एम्प्लॉयर पीएफ कंट्रीब्यूशन करते ही नहीं, employee himself is contributing rupees 5 lakh, तो उनका एक्सेस कंट्रीब्यूशन ऐसा कौन सा है जिसका इंटरेस्ट टैक्सेबल होगा? Answer will be nil, because what he is contributing is rupees 5 lakh. So this is how जो मेरे को यहां पर इस इंटरप्रिटेशन से बात समझ में आई वो मैंने आपके सामने रखने का कोशिश किया। तो दोस्तों ये एक छोटी सी क्लैरिफिकेटरी वीडियो मैंने आपके सामने रखी। हालांकि मैं अभी भी समझता हूं कि बहुत सारे एम्प्लॉय वर्ग सरकार से नाराज हैं कि 2.5 लाख रुपए की लिमिट बहुत कम है, इसको बढ़ाया जाए, लेकिन भारत सरकार ने केवल 5 लाख की लिमिट उन लोगों के लिए की है, उन एम्प्लॉयज के लिए की है जिनका प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर करता ही नहीं, केवल एम्प्लॉय स्वयं ही अपने पीएफ में अलोन कंट्रीब्यूट करता है। तो इसी के साथ सर मैं आज की वीडियो यहां पर समाप्त करता हूं। होली के त्यौहार पर मेरी बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, होली एंजॉय करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।